Hello friends, welcome to gyan4media and I am Kritika. Friends, अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के बाद हम देखते हैं कि एक प्रोविजनल आंसर शीट और आपके रिकॉर्डेड रिस्पॉन्सेज, अ, डिक्लेयर होते हैं रिस्पेक्टिव वेबसाइट पे, और उसके बाद एक टर्म जो हमें सुनने को मिलता है कि challenge your answer key and the duration is open for few days when you can challenge the answer key. अब exactly challenge the answer key का मतलब क्या होता है, इसके, अ, मेरिट्स क्या हैं, इसके डीमेरिट्स क्या हैं, या यूँ कहें कि what are its advantages and disadvantages, क्यों किसी स्टूडेंट को आंसर की को चैलेंज करना चाहिए, करने से क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान हो सकता है। तो इन्हीं सब बातों पे आज हम लोग बात करने वाले हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, और साथ ही साथ अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और एक बेल आइकन दिया हुआ है आपकी स्क्रीन पे on your right hand side, please do press that bell icon so that you remain notified about the updated videos that we keep posting on our channel gyan4media. So now let's begin. Let us understand कि why you should challenge the answer key and what are its merits and demerits. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एडवांटेजेस की, जिसमें लिखा हुआ है पॉइंट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इवैल्यूएशन। लेकिन एडवांटेजेस की बात करने से पहले हम समझ लेते हैं कि आंसर की को चैलेंज करने का क्या मतलब होता है। तो फ्रेंड्स, जो आपके आंसर की रिलीज़ होती है, एक प्रोविजनल आंसर की स्टार्टिंग में, अ, रिलीज़ करते हैं फॉर थ्री फोर डेज़, आप उस आंसर की से क्वेश्चंस को टैली कर सकते हैं। अगर आपको ये लगता है कि उस आंसर की में दिए गए करेक्ट आंसर एक्चुअली में करेक्ट नहीं है और उस क्वेश्चन का कुछ और आंसर होना चाहिए, जो ऑप्शंस वहाँ पे दिए गए हैं उसमें से कुछ और उसका आंसर होना चाहिए, कोई दूसरा ऑप्शन उसका आंसर एक्चुअली में होना चाहिए या है, तो आप एक इसको चैलेंज कर सकते हैं कि जो आंसर की में रिस्पॉन्स दिया गया है, correct response, apparently correct response, वो सही नहीं है और इसका एक्चुअल में आंसर ये होना चाहिए जो हम एग्ज़ाम में, अ, लिख करके आए हैं या फिर जो हमें ऑप्शंस में दिया गया था और उसका, अ, फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है तो उसका वो रिस्पॉन्स है। तो पूरा मतलब जो है किसी भी आंसर की को चैलेंज करने का वो ये है कि आंसर की के आंसर या रिस्पॉन्स जो है वो सही नहीं है और एक्चुअली में उसका आंसर कुछ और होना चाहिए जो कि इधर ऑप्शन में होगा या फिर नहीं होगा। अब इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं? एडवांटेजेस है कि इवैल्यूएशन। अगर मान लीजिए आप किसी क्वेश्चन को चैलेंज करते हैं और आप कहते हैं कि जो आंसर की में, प्रोविजनल आंसर की में जो रिस्पॉन्स दिया गया है that is not correct according to us and actually में इसका आंसर ये होना चाहिए, और उस इवैल्यूएशन तो फिर वो री इवैल्यूएट होगा। मान लीजिए NTA आपका कोई एग्जाम कंडक्ट करा रही है तो NTA उसको रीइवैल्यूएट करेगी, उस एक्सपर्ट्स के द्वारा फिर से उस क्वेश्चन पे विचार होगा और देखा जाएगा कि जो प्रोविजनल आंसर शीट में रिस्पॉन्स आया है वो क्या वाकई में गलत है। अगर वो गलत साबित हो गया तो इसका एक और बेनिफिट है। वो क्या बेनिफिट है वो आप यहाँ देख सकते हैं, बेनिफिट ऑफ मार्क्स। अगर आपका क्लेम, आपका चैलेंज जो था आंसर की के अगेंस्ट, वो अगर सही प्रूफ हो जाता है तो वो सभी स्टूडेंट्स जिन्होंने वो पर्टिकुलर क्वेश्चन एग्जाम में ऑप्ट किया होगा उनको उस क्वेश्चन के मार्क्स दे दिए जाएंगे। भला ही किसी एक व्यक्ति ने उस क्वेश्चन पे चैलेंज किया हो और वो पाया गया हो कि वो NTA की तरफ से या किसी दूसरी एजेंसी या एक यूनिवर्सिटी की तरफ से वो मिस्टेक है और चैलेंज करने के बाद पता चला कि वो करेक्ट रिस्पॉन्स नहीं है, इसका रिस्पॉन्स स्टूडेंट ने बताया कि ये होना चाहिए, तो फिर वहाँ पे आपको बेनिफिट ऑफ मार्क्स मिलेंगे। आपको और आपके साथ जिन भी लोगों ने वो क्वेश्चन करेक्टली ऑप्ट किया होगा उसको वो मार्क्स वहाँ पे मिल जाएंगे। So these are the basically two advantages. एक सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि इवैल्यूएशन दोबारा होगा और दूसरी एडवांटेज ये है कि बेनिफिट ऑफ मार्क्स मिलेगा, जो कि ऑब्वियसली किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक एक क्वेश्चन पे आपके आपका सिलेक्शन डिपेंड करता है, एक एक क्वेश्चन के जो मार्क्स होते हैं उस पे बच्चों का सिलेक्शन हो जाता है या रुक जाता है। So it becomes very important that you get the correct marks for the correct response that you have chosen to a question. तो ये होते हैं इसके दो बेनिफिट्स। अब इसके डीमेरिट्स की बात कर लेते हैं कि डिसएडवांटेज क्या है कि मान लीजिए आप किसी ऑप्शन को चैलेंज करते हैं, किसी क्वेश्चन को या आंसर की को आप चैलेंज करते हैं, तो उसका डिसएडवांटेज क्या है? उसका डिसएडवांटेज है मनी लॉस, क्योंकि यूजुअली एक क्वेश्चन पे आ, कभी थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करने पड़ जाते हैं या फिर कभी टू हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ जाते हैं, या फिर it will vary कि कितना आपको पर्टिकुलर एग्ज़ाम में हर क्वेश्चन का चैलेंज करने की कॉस्ट कितनी है उस पर डिपेंड करता है। तो मान लीजिए कि आपका चैलेंज नलिफाई हो गया, आपने जो चैलेंज किया हो वो एक्सपर्ट्स ने कहा कि नहीं ये करेक्ट नहीं है, एक्चुअली में ऐसा नहीं है, तो वहाँ पे आप you will lose your money. So it is a big loss. As I told you कि हर क्वेश्चन पे, हर एक क्वेश्चन अगर आप चैलेंज कर रहे हैं तो per question you have to pay the fees, which is a big amount for a student you know appearing for a competitive exam. और अगर वो आपका नलिफाई हो जाता है, चैलेंज एक्सेप्ट नहीं होता है या नहीं मानते एक्सपर्ट्स उसको, तो आपका पैसा चला जाएगा बस, और कोई बेनिफिट नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं, आप बहुत श्योर हैं कि इसका आंसर ये होना चाहिए, you have a proof proof for it कि हाँ इसका आंसर यही होना चाहिए और आंसर प्रोविजनल आंसर की में इसका रिस्पॉन्स सही नहीं है, तो आप डेफिनेटली चैलेंज करेंगे तो आपको वहाँ पे बेनिफिट ऑफ मार्क्स मिल सकता है। आप एक एग्जाम्पल यहाँ पे ले लेते हैं, मैं आपको दिखाती हूँ कि एक ये ड्यू का जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ड्यू के इंफॉर्मेशन बुलेटिन में यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है कि आपको कोई स्टूडेंट अगर चैलेंज करता है आंसर की को तो they have to make a payment of 200 per question challenged as the processing fee. The NTA will also display the question paper attempted by the candidate for all the candidates on the website prior to the declaration of result, which is fine. The recorded responses are likely to be displayed for 3 days. जैसे कि अभी आपके करंटली 28 तक की आपके पास डेट है, डीयू के डुएट एग्जाम की यहाँ पे बात कर रहे हैं। और the NTA's decision on the challenges shall be final and the result will be declared on the basis of final answer key. तो आपने एक बार चैलेंज कर दिया और फाइनल आंसर की उसकी आ गई और आपका आ, मान लीजिए वो एक्सेप्ट नहीं किया उन्होंने जो आपने चैलेंज किया था, तो फिर you can not make further claims for that. जो भी एनटीए का डिसीजन होगा वो ही सही माना जाएगा और उसी के बेसिस पे फाइनल आंसर की बनेगी और आपका रिजल्ट भी उसी पे डिपेंड करेगा। तो ये पूरी कहानी होती है किसी भी तो ये पूरी कहानी होती है किसी भी एग्ज़ाम में आंसर की को चैलेंज करने की। आपको क्यों चैलेंज करना है मैंने आपको बता दिया, उसके एडवांटेजेस, डी एडवांटेजेस, डी Disadvantages भी आपको मैंने बता दिए। और अगर आप डीयू के स्टूडेंट हैं, करेंटली 2020 डुएट आपने दिया है और अभी अभी उसकी यूजी की जो आंसर की है प्रोविजनल वो आई है, आप उसे चैलेंज करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको अपने पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ। आपको लॉग इन करना होगा, वहाँ पे आपको एक पूरा का पूरा you know एक फॉर्मेट है, उसमें आपको क्वेश्चन, उसका करेक्ट ऑप्शन, और अगर आपका कोई रिमार्क आप देना चाहते हैं, अगर आप उसका कोई आपके पास फैक्ट का एविडेंस है कि इस क्वेश्चन का आंसर यही होना चाहिए, आपके पास कोई बुक का स्क्रीनशॉट है या फिर कोई भी इस तरह का एविडेंस है तो वो भी वहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने पिछले वीडियो में बताई हैं। जो करेंट नोटिफिकेशन आया हुआ है एनटीए का, उसमें सारा कुछ मैंशन है। So you can refer to that video. I will put the link in the description box, so you can go to that video and see कि आपको कैसे उसमें चैलेंज करनी है आंसर की। आई होप जो स्टूडेंट्स ये सोच रहे हैं और परेशान हो रहे हैं कि आंसर की चैलेंज करने का क्या फ़ायदा है, नहीं है, जिन्हें नहीं पता है उनको uh, इस वीडियो से थोड़ी क्लैरिटी मिल गई होगी। So guys please do like the video and do share it among your friends, क्योंकि ये सारे एग्जाम्स में आपके लिए यूज़फुल है ये वीडियो, ना सिर्फ डुएट में या ना सिर्फ UGC NET में, बल्कि जहाँ जहाँ जो जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे।
एक बार आपको Challenge Answer Key करने का मौका दिया जाता है। So this video is helpful for all the exams, so please do share it among your friends and don't forget to subscribe to gyan4media and the bell icon, you have to press that ताकि आप नोटिफाइड रहें हमारे आगे आने वाले, अ, वीडियोस के बारे में। Also you can follow us on our Facebook page and और you can write to us gyan4media@gmail.com पे।